कार्तिक माह की शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी को बैकुंठ चतुर्दशी कहते हैं। वैसे तो चतुर्दशी तिथि के दिन जो है भगवान शिव की पूजा होती है, परंतु वैकुंठ चतुर्दशी के दिन शिव और विष्णु दोनों की एक साथ पूजा करते हैं। इस साल बैकुंठ चतुर्दशी का व्रत और पूजा 17 नवंबर को की जाएगी 2021 में, जो कि दिन है बुधवार। और इस दिन भगवान शिव और विष्णु दोनों की एक साथ पूजा कर कर और दीपदान कर कर आप पा सकते हैं बैकुंठ की प्राप्ति। तो चलिए अब मैं आपको बता देती हूँ जो ये चौदह दीप दान करने होते हैं हमें, वो हमें कैसे बनाने हैं और कहाँ-कहाँ दान करने हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैं आपको सिर्फ पांच दिए बनाकर दिखा रही हूँ, आप इसी तरीके से चौदह दिए बना लीजिएगा। तो देखिए सबसे पहले ना आप मिट्टी के दिए ले लीजिएगा इस तरीके से, या तो आप मिट्टी के ले सकते हैं, नहीं तो आप आंवले के दिए भी ले सकते हैं। और आंवले के दिए कैसे बनाने हैं उसकी वीडियो चैनल पर है। और देखिए अगर आप मिट्टी के दिए बाजार से नए ला रहे हैं तो वो भी ठीक है, लेकिन अगर आप नए नहीं लाना चाहते तो कोई बात नहीं, आपके जो दिवाली के दिए होते हैं ना उन्हीं को अच्छे से धो लीजिएगा और उसके बाद ना हल्का सा गैस पे आंच पे इस तरीके से सेक लीजिएगा। उसके बाद जो है ना आपके जो दिए हैं वो शुद्ध हो जाते हैं, पवित्र हो जाते हैं। उसके बाद आप उन्हें पाठ पूजा में इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद ये देखिए इस तरीके से ना हम रुई की बाती बना लेंगे। आप चाहें तो खड़ी बाती भी बना सकते हैं, फूल बाती या फिर इस तरह की भी। और देखिए पांच जो तीन सौ पैंसठ बाती वाले दिए हैं वो कैसे बनाए जाते हैं, कैसे दान करने हैं, आंवला के दिए कैसे बनाने हैं, कैसे दान करने हैं, उन सब की वीडियो चैनल पर है। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगी। और मैंने एक प्लेलिस्ट बना दी है कार्तिक से रिलेटेड सभी वीडियोस की, वो आपको जो है ना डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगी। और देखिए ऊपर आई बटन में भी आ रही होगी, आप वहां जाके भी चेक कर लीजिएगा। उसके बाद आप अपने दिए में ना तेल भी भर सकते हैं, आप सरसों का तेल ले सकते हैं, तिल का तेल ले सकते हैं, या फिर आप चाहें तो आप जो है ना देसी घी भी ले सकते हैं। और देखिए जैसा कि आपको पता ही है कार्तिक मास में दीपदान का विशेष महत्व है। अगर आप नॉर्मली भी बिजी लाइफ में रहते हैं, ऑफिस वगैरह भी जाते हैं और आप रोज जो है ना दान पुण्य पूजा पाठ कम कर पाते हैं, तो आप इन दिनों में कार्तिक के महीने में ना जो है अच्छे से पाठ पूजा कर सकते हैं, दिए दान कर सकते हैं और आप पूरे साल की पूजा का जो है ना फल प्राप्त कर सकते हैं। और कार्तिक के महीने की सारी वीडियोस देखिए मैंने अपने चैनल पे बना के डाल रखी हैं, आप उनको सबको जरूर एक बार चेक कीजिएगा। और देखिए इस तरीके से ना आप अपनी जो बाती है उसे इस तरीके से अच्छे से डिप कर लीजिएगा तेल में। और देखिए जैसा कि मैंने आपको बताया कि आपको यहाँ पे ना चौदह दिए बनाने हैं, मैं पांच बना के दिखा रही हूँ, लेकिन आप बैकुंठ चतुर्दशी वाले दिन चौदह दीपदान करेंगे। और देखिए मैंने आपको दीपदान की और भी सारी वीडियोस दी हुई हैं चैनल पे, पांच दीपदान की, आंवला दीपदान की, तो आप उन्हें भी देख सकते हैं। और आप चाहें जैसे कि मैंने आपको बताया कि आप इन चौदह दियों की जगह ना चौदह आंवला के दिया बना के भी जला सकते हैं।
और उसके बाद देखिए हमने इस तरीके से अपने दिए प्रज्वलित कर लिए हैं। पहले आप अपने दिए जोड़ लीजिएगा, यानी कि उन्हें जला लीजिएगा और उसके बाद आप उनका पूजन कीजिएगा। तो देखिए पूजन के लिए क्या करते हैं, जैसे हमारे यहाँ पे तो कुछ भी आप कोई चीज़ जब दान करते हैं ना तो उसको मिनसिए ज़रूर। तो देखिए आप तिल के दाने ले सकते हैं, खीर ले सकते हैं दिवाली पूजन वाली, या फिर चावल भी ले सकते हैं। तो इस तरीके से ना थोड़े थोड़े से तो अपने दिए में बुरक दीजिएगा, क्योंकि दिया खाली नहीं जलाया जाता है। उसके बाद देखिए हल्का सा इस तरीके से हाथ में पानी लेके ना और इस तरीके से आप दो बार घुमा के साइड में इस तरीके से छोड़ दीजिएगा। तो देखिए इस तरीके से सबसे पहले हमें जो है ना अपने दियों को मिनसना है, उनकी पूजा करनी है। तो देखिए इसी तरीके से आप चौदह दिए बना लीजिएगा। और देखिए यहाँ पे जैसे मैंने यहाँ पे चौदह दिए बनाए हैं, लेकिन इन्हें प्रज्वलित नहीं किया है। और आप जो है ना प्रज्वलित करने के बाद ही इनका पूजन कीजिएगा। और अब बात कर लेते हैं कि आपको ये दिए जलाने कब हैं और कहाँ कहाँ जलाने हैं। तो देखिए सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि पूरे कार्तिक मास में आपने बहुत deepdaan करे हैं। deepdaan हमेशा जो है ना थोड़े अंधेरे में किए जाते हैं। जैसे मुझे बहुत बार कमेंट आता है कि मैम क्या सुबह जला लें कि कब जला लें। तो देखिए मैं हर किसी को यही जवाब भी देती हूँ कि deepdaan का मतलब क्या है, अंधेरे में उजाला करना। तो या तो आप सुबह सुबह कीजिए, जब चार पाँच बजे होते हैं ना, बिल्कुल अंधेरा सा होता है, भोर होती है सुबह सुबह की, या तो आप तब कर सकते हैं तारों की छांव में, तो वो भी रात से ही कहेंगे उसे, या तो आप तब कर सकते हैं, या फिर आप जो है ना शाम के समय करते हैं जब बिल्कुल थोड़ा अंधेरा दिखने लग जाता है ना, जब लगता है कि लाइटें वाइटें जोड़नी पड़ेंगी तब करते हैं। लेकिन ये देखिए ये जो चौदह दिए हमें बैकुंठ चतुर्दशी वाले दिन दान करने होते हैं, ये ना तो हम सुबह करेंगे ना तो हम ये शाम को करेंगे, ये हमें ना आधी रात यानी मध्य रात्रि के समय पर दान करने होते हैं, जो कि आपको करने हैं रात को ग्यारह बजे के बाद और बारह से एक बजे के, मतलब साढ़े बारह एक बजे के बीच में, ये तब आपको दान करने होते हैं। और आपको ये कैसे दान करने हैं मैं आपको बता देती हूँ। आपको क्या करना है, बैकुंठ चतुर्दशी वाले दिन पूजा तो आप सुबह कर सकते हैं, जैसे आप सुबह जैसे अपनी नॉर्मल किसी भी व्रत वगैरह के लिए पूजा करते हैं ना, तब आप पूजा कर सकते हैं। अगर बाई चांस आप नहीं कर पाए हैं पूजा सुबह सुबह, तो आप शाम के टाइम प्रदोष काल में, यानी कि जब आप शाम की पूजा करते हैं ना, उस टाइम पे कर सकते हैं पूजा। लेकिन deepdaan आप रात को करेंगे और रात को deepdaan से पहले भी ना आपको स्नान करना है। तो देखिए आप थोड़ा सा हो सके तो पानी में गंगा जल डाल लीजिएगा, स्नान कर लीजिएगा और उसके बाद आप deepdaan करेंगे। और अब मैं बता देती हूँ आपको ये deepdaan आपको कहाँ कहाँ करनी है। तो देखिए सर्वप्रथम पहला दिया तो हम रखेंगे हमारे भगवान विष्णु के आगे, दूसरा दिया हमें रखना है हमारी माता तुलसा के आगे, तो तुलसा माता के आगे आप दूसरा दिया रखिएगा। तीसरा दिया आपको रखना है आपके घर में जहां भी पानी का स्रोत हो, जैसे मान लीजिए आपके घर में समरसीबल है तो वहां रखिए, या आपके घर में जो मतलब कोई मोटर वगैरह लगी हुई हो वहां रखिए, या अगर आप जहां भी घर में पानी भर के रखते हैं ना कहीं पे ड्राम वगैरह या कुछ भी, आप वहां लगाइएगा। उसके बाद जो है आप एक दिया अपने घर की दहलीज पे लगाइएगा, मेन एंट्रेंस जो होती है ना आपकी वहां पे। उसके बाद जो है ना आप चाहें तो आकाश के लिए छत पे दिया रख के आ सकते हैं, या फिर अपनी गली में या फिर अपने गेट के बाहर ना सुंदर से सजा सकते हैं दिए।
उसके बाद देखिए आप किसी भी पूजनीय पेड़ में लगा सकते हैं या फिर यूं ही अपनी एंट्रेंस पे या मेन गेट पे ना आगे रास्ते में आगे तक सजा सकते हैं बाकी के दिए। तो इस तरह से देखिए आप जो है ना बैकुंठ चतुर्दशी वाले दिन अपने चौदह दिए दान कर सकते हैं। और ऐसा कहा जाता है कि अगर आप बैकुंठ चतुर्दशी वाले दिन ये चौदह दिए दान करते हैं तो सीधा सीधा आपके लिए बैकुंठ के दरवाजे खुल जाते हैं। तो देखिए इस तरीके से आप, मैंने बता दिया है आपको तुलसा मैया के आगे चौखट पे जहाँ पानी का स्रोत हो वहां पे आप इस तरीके से deepdaan करें। दीप आप तेल के, घी के या तिल के तेल के, सरसों के तेल के किसी के भी कर सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है आप किस चीज के करना चाहें। तो देखिए इसी तरह से आप बहुत ही सरल तरह से जो है ना बैकुंठ चतुर्दशी वाले दिन deepdaan कर सकते हैं चौदह। और इसकी पूजा कैसे करनी है उसकी वीडियो ऑलरेडी चैनल पे है, इसकी कथा की भी वीडियो है, आप उन्हें भी जाके जरूर देखिएगा। और इसी तरह की और अच्छी अच्छी वीडियोस अगर आप देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। और अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रही हैं तो कमेंट में जय सिया राम लिखना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। जय सिया राम।